नमसकार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तों ट्रम्प और बाइडन पॉल बहुत ही अनोके मोड पर है और इस मोड की बहुत ही बड़ी वज़े हैं ट्रंप ट्रम्प सुम्प्रिम कोर्ड भी जा चुके हैं लेकिन उनका कुछ भी समाधान नहीं हो पाया है ट्रम्प हार की कागार पर हैं उनकी हार के क्या-क्या कारण हैं किस परकार से ट्रम्प भा रहे हैं और हार के कारण क्या-क्या परतिक्रियां चल रही हैं ट्रंप की हार के कारण अमेरिका में क्या चल रहा है वो हम आपको सब इस वीडियो में बताने वाले हैं और ट्रंप और बीडन के बीच में जो जो आगे होने वाला है वो भी हम आपको विशे चर्चा के रूप में बतान चैनल सब्सक्राइब डे क्या है तो परी लेटेस्ट न्यूज के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन पहले को चालू कर ले ताकि जब भी नहीं और लेटेस्ट वीडियो आए तो उसकी जनकारी सबसे पहले आपको मिले ट्रंप और बीडन में क पाटे की टकर लगी हुई है ट्रंप की वाइफ का भी कहना है कि ट्रंप सायद अब की बार हार सकते हैं ट्रंप की वाइफ मेलीनिया का भी कहना है कि ट्रंप अब की बार कई करणों से आ गए हैं दोस्तों ट्रंप की हार के कई कारण हो सकते हैं जिस परकार से भारत को ट्र अमेरिका के बीच में बनी हुई है दोस्तों अगर पिछले प्रेजिडेंट की मात करें तो ओबामा के समय पर इस परकार के कुछ भी किसी भी देश के साथ कोई भी तनातनी नहीं थी लेकिन ट्रम्प के आने के पर साथ चाइना अमेरिका का बिल्कुल बड़ा दुस्मन बन स बढ़ सकता है और आयात और निरियात के कई प्रोग्राम्स भी अमेरिका ने चाइना के साथ बंद कर दिये हैं और भारत से भी दमगी देकर कोरोना वायरिस की दुआयां मंगवाई गई थी इसी कारण से ट्रम्प इस बरगा से अनेक कारण हैं बड़े-बड़े कारण हैं और टरम्प के लिए अमेरिका की जनता का भी कहना है कि उन्होंने टरम्प को वोट इसी काण से नहीं दिया क्योंकि उनके बहुत सारे देशों के साथ संबन बिगडने के बाते वो हमेशा ही करते रहते हैं तो इस प्रकार से टरम्प की हान का ये भी बहुती बड़ा मुख्यकार है और टरम्प की वाइब मेरे निया भी फूट-फूट करो रही है क्योंकि टरम्प हार की का गार पर खड़े हैं और American election 2020 बहुत ही उन्चे country के जो election है वो टरमप हार चुके हैं दोस्तों आगे भी नई नई वीडियो जानने के लिए नेक परकार की न्यूज जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बैल को जरूर चालो कीजिए ताकि जब भी नई और लेटेस्ट वीडियो है तो उसकी जानकारी सबसे पहले पी को मिले धन्यवाद